बच्चों अभी ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं सामने, ये मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का है। Question is read the following statement and choose the set of correct statement. यहाँ हमारे पाँच स्टेटमेंट दे रखे हैं और इसमें से हमें करेक्ट स्टेटमेंट चूज करने हैं। पहला स्टेटमेंट है euchromatin is loosely packed chromatin, बिल्कुल सही है। यूक्रोमेटिन जो फंक्शनल होता है वो लूजली पैक्ड होता है। सेकंड भी है heterochromatin is transcriptionally active. Heterochromatin जो कॉम्पैक्टली पैक्ड होता है वो ट्रांसक्रिप्शनली इनएक्टिव होता है, नॉन फंक्शनल होता है। मींस ये स्टेटमेंट हमारा गलत है। Third we have histone octamer is wrapped by negatively charge DNA in nucleosome. जो डीएनए मॉलिक्यूल है निगेटिवली चार्ज, ये हिस्टोन के ऊपर पॉजिटिवली चार्ज हिस्टोन के ऊपर रैप अराउंड होता है और एक स्ट्रक्चर बनाता है जिसे हम बोलते हैं न्यूक्लियोसोम। यहाँ पे ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। Fourth we have histones are rich in lysine and arginine. Histone जो पॉजिटिवली चार्ज हैं वो basic amino acids arginine and lysine से रिच होते हैं, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। And the last we have a typical nucleosome contains 200 base pair. Question में मेंशन है 400, यानी कि स्टेटमेंट गलत है। हमारे स्टेटमेंट यहां पर कौन कौन से सही हैं? Statement A, C and D. ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? Option number 1, we have the correct answer.
So students, जैसा कि आप जानते हैं आज NEET का एग्जाम हुआ है, तो उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो हमें लगते हैं कि आप लोगों को करने में दिक्कत आई होगी, थोड़ी सी प्रॉब्लम आई होगी, तो कुछ प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चंस के मैं सॉल्यूशन डिस्कस कर रहा हूं। और ऐसा ही क्वेश्चन इकोलॉजी से रिलेटेड हमारी स्क्रीन पर है। Which one of the following statement can not be connected to predation? Can not be connected यहां पर बोला गया है कि कौन सा स्टेटमेंट गलत हमें लग रहा है प्रिडेशन से। तो आप देखिए student, option number one, it might lead to the extinction of species. Students, अगर हम इस ऑप्शन की बात करें तो ये वैसे तो आप सोचेंगे कि सर प्रीडेटर तो स्पीशीज डाइवर्सिटी को मेंटेन वगैरह करता है, फोर्थ ऑप्शन में तो ये लिखा हुआ है और यहाँ लिखा है it might lead to extinction of species. तो स्टूडेंट्स, इस बात को अगर हम बात करें तो हम यहाँ पर समझ सकते हैं कि अगर कोई फॉरेन प्रीडेटर कहीं पर आ जाता है, जैसे कि हम नाइल पर्च की बात कर सकते हैं, अफ्रीकन कैटफिश की बात कर सकते हैं, तो अगर कहीं कोई फॉरेन प्रीडेटर आ जाता है तो उस केस में it might lead to extinction of species हो सकता है। ऐसे ही अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर थ्री की, तो ये तो आप देखिए बिल्कुल सही है प्रीडेटर से related. It is necessitated by nature to maintain the ecological balance. Predator का काम इकोलॉजिकल बैलेंस को मेंटेन करना ही होता है और ये तो एनसीईआरटी में भी मेंशन है। और फोर्थ ऑप्शन तो बहुत आसान है, it helps in maintaining species diversity. Predator का काम स्पीशीज डाइवर्सिटी को मेंटेन करना है। पर अगर आप ऑप्शन नंबर सेकंड को देखें तो यहां कह रखा है both the interacting species are negatively impacted, यानी कि माइनस माइनस रिलेशनशिप ये है। जबकि आप जानते हैं स्टूडेंट्स, प्रीडेटर प्रीडेशन एक माइनस माइनस रिलेशनशिप नहीं है, ये तो एक प्लस माइनस रिलेशनशिप है। तो ये एक बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है, तो आंसर जाएगा option number second. So students एक और क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। Given below are two statements, यहाँ दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू आप देख सकते हैं, एक स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चंस को करने में कई बार स्टूडेंट्स को दिक्कत आती है, कई बार आप लोगों को प्रॉब्लम आती है और टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो आइए देखते हैं स्टेटमेंट नंबर वन क्या कहता है। डिकम्पोजिशन है process in which the detritus is degraded into simpler substances by microbe. तो स्टूडेंट्स आप जानते हैं ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि डिकम्पोजिशन में डेट्राइटस डिग्रेड होता है सिंपलर सब्सटेंसेस में बाय माइक्रोब्स। स्टेटमेंट नंबर टू हम देखते हैं, decomposition is faster if the detritus is rich in lignin and chitin. अगर डेट्राइटस लिग्निन और काइटिन में रिच है तो क्या डिकम्पोजिशन फास्टर होगा? तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि आप जानते हैं लिग्निन और काइटिन, काइटिन हार्डेस्ट सब्सटेंस है, इन्हें डिग्रेड करने में काफी ज्यादा मेहनत लगती है, काफी मुश्किल होता है। तो डिकम्पोजिशन यहां स्लोअर होना चाहिए, डिकम्पोजिशन इज स्लोअर यहां पर होना चाहिए। तो स्टेटमेंट टू में फास्टर लिखा है तो स्टेटमेंट टू यहां बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इस अकॉर्डिंग हम अगर ऑप्शन देखें तो आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर टू में लिखा है statement one is correct but statement two is incorrect. तो यहां इस क्वेश्चन में आंसर जाता है ऑप्शन नंबर टू।